अदालती मामले आम व्यक्ति की कमर तोड़ देते हैं, घर बार तक गिरवी रखना पड़ जाता है, लेकिन गरीब भी न्याय का हकदार है। संविधान के अनुसार कानून व्यवस्था में सभी को न्याय का समान अवसर मिलना चाहिए और सभी को हक है कि वो कानूनी सहायता का लाभ ले सकें। ये सुनिश्चित करना सरकार की ज़िम्मेदारी है कि आर्थिक या कोई अक्षमताएँ न्याय के मार्ग में बाधा न बने। विधिक सेवा प्राधिकरण कानून उन्नीस सौ सतासी में समाज के कमज़ोर तबकों को मुफ़्त कानूनी सहायता देना और मामलों के सौहार्दपूर्ण हल के लिए लोक अदालतें आयोजित करने का प्रावधान है। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण यानी NALSA राज्य स्तर पर, जिला और ताल्लुक स्तर पर और गाँवों में ग्रामीण विधिक सहायता और सहयोग केंद्रों के ज़रिए ये सेवाएँ मुहैया करवाते हैं। कोई भी व्यक्ति मुफ़्त कानूनी सहायता प्राप्त कर सकता है, जिसकी वार्षिक आय एक लाख से कम हो, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के हों, महिलाएँ और बच्चे, औद्योगिक कामगार, मानसिक या शारीरिक रूप से अक्षम व्यक्ति या प्राकृतिक या औद्योगिक आपदा पीड़ित, जिन्हें न केवल कुशल वकील मुहैया करवाए जाते हैं, बल्कि अर्ध न्यायिक स्वयंसेवी कानून मित्र बनकर सरकारी योजनाओं के लिए लिखित आवेदन करना, फॉर्म भरना इत्यादि सहायता प्रदान करते हैं। यही नहीं, त्वरित न्याय के लिए लोक अदालतें भी आयोजित की जाती हैं।
लोगों को लगता है कि legal aid में जाएँगे तो अच्छे वकील नहीं मिलेंगे, इसीलिए हम एक ट्रेनिंग पूरे हिंदुस्तान के लेवल पर, एक ऑल india लेवल पर एक training module बना रहे हैं जिसमें वकीलों को हम ट्रेन करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के जजेस, advocates, जो सीनियर advocates है वो जाके ट्रेन करेंगे। एक पैरा लीगल वॉलंटियर्स बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बनाया है NALSA ने, उसमें बच्चे हैं, डॉक्टर्स हैं, वकील है, टीचर्स हैं, सारे पैरा लीगल वॉलंटियर्स बनते हैं। किसी भी चीज़ के लिए उनको कंटेक्ट किया जा सकता है और वो एक awareness प्रोग्राम बहुत बड़े तौर पे कर रहे हैं।
कानूनी सहायता की ज़रूरत बहुत लोगों को है, लेकिन जानकारी का अभाव है और इसीलिए लोगों को जागरूक करने की कोशिशें स्कूल, कॉलेज और सामाजिक स्तर पर की जा रही हैं। सरकारी कागज पूर्ति हो या फिर अदालत में मामले लड़ना, उन लोगों के लिए मुश्किल बहुत बड़ी है जो गरीब होते हैं या जो अनपढ़ होते हैं। लेकिन सरकार की ओर से चाहे राशन कार्ड के लिए फॉर्म भरना हो या फिर बड़े अदालती मामले लड़ने हो, जरूरतमंद लोगों को मुफ़्त कानूनी सहायता उपलब्ध कराई जा रही है। न्याय पाना सबका हक है, तो बनिए जागरूक और लीजिए अपना हक। कैमरामैन विनय के साथ ममता चोपड़ा, डीडी news.